नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। कैसे हैं सभी और कैसी चल रही है आप सभी की तैयारी? उम्मीद है तैयारी बहुत बढ़िया चल रही होगी। और एक बहुत बड़ी खुशखबरी आप सभी के लिए है कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड की तरफ से जितनी भी प्रक्रियाएं थी आपको भर्ती के लेके वो सारी कंप्लीट कर ली गई हैं और बावन हजार छह सौ निन्यानवे पदों पे जो उत्तर प्रदेश कांस्टेबल की वैकेंसी है वो कभी भी आ सकती है। और इसके साथ साथ जो वैकेंसी आने वाली है वो COMPUTER OPERATOR की वैकेंसी है। एक बार मैं इसकी सारी डिटेल दूंगा कि अक्टूबर में होगा NOTIFICATION आउट, भर्ती की तैयारी पूरी हो गई है और सर्वाधिक पदों का इतिहास मतलब कि पैंसठ हजार नौ सौ पच्चीस पद के अधियाचन अभी आए हैं और ये पद आपके आगामी महीनों में कहीं ना कहीं वैकेंसी के रूप में आपके सामने आने वाले हैं। तमाम वैकेंसी जो है जो आपके इस समय प्रचलित है वो आप देख सकते हो। है क्या न्यूज मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि information and public relation department अगर आप देखोगे यूपी ने क्या बोला है कि यूपी पुलिस की तरफ से कांस्टेबल के बावन हजार छह सौ निन्यानवे पदों के लिए सारी तैयारियां पूरी कर ली गई है। मतलब इनके टेंडर भी कंप्लीट हो गए हैं, इनके जो भी आप बोल सकते हो कि, आ, इनकी जो बेसिक तैयारियां होती हैं उन्होंने कंप्लीट कर लिया है। और अब सबसे ज्यादा चांस है कि अक्टूबर के महीने में ये क्या कर देंगे कि NOTIFICATION आउट कर देंगे, जहां से इनमें इंटरनल इंफॉर्मेशन मिल रही है। तो ये हो सकता है कि अक्टूबर के, या तो ये अक्टूबर के क्या करेंगे, अक्टूबर के ये फर्स्ट वीक से लेकर थर्ड वीक के बीच में कभी भी वैकेंसीज क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो फर्स्ट से थर्ड के बीच में आप लोग ध्यान रखिएगा, बहुत लेट होगा तो ये मैक्सिमम जाएगा तो नवंबर का महीना जाएगा, इससे ज्यादा लेट किसी कीमत पे नहीं होगा, उन्होंने ये साफ-साफ बोला है। तो अब अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, किसी बात का वेट मत करिए। सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे अक्टूबर में जो वैकेंसीज आ रही है कौन सबसे पहले आ रही है, तो पहली जो वैकेंसी आ रही है वो आ रही है UP CONSTABLE, और इसमें कोई दो राय नहीं है। इस वैकेंसीज को निकालने के पीछे कारण यही है क्योंकि बावन हजार छह सौ निन्यानवे पद अपने आप में बहुत ज्यादा पद होता है और ये कहीं ना कहीं जो, जो लोकसभा का चुनाव है उसको फायदा लेने के लिए करेंगे। और अब देखिएगा जब उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड वैकेंसीज निकालेगा तो तीन या चार दिन के अंदर कम से कम पैंसठ हजार पदों पे निकालेगा। पहली वैकेंसी आपकी किस पे होगी, कांस्टेबल की होगी। दूसरी वैकेंसी आपकी किस पे होगी, यूपीसीओ COMPUTER OPERATOR की होगी। और उसके बाद आपका जेल वार्डर हो गया, यूपीएसआई और एएसआई, यूपीएसआई नागरिक पुलिस और यूपीएसआई एएसआई स्टेनो क्लर्क जो मिनिस्ट्रियल वाले होते हैं, इन पदों पे भी एक साथ वैकेंसी निकलने वाली है। तो कुल मिला के मैं पहले भी आपको बता चुका हूं, अगर आप देखोगे तो ये सारी खबर पहले भी चल रही थी। टोटल वैकेंसीज जो खाली है, जो उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड तैयारी कर रहा है वो किसकी तैयारी कर रहा है, हाँ, एक बार देखते हैं। तो वो जो तैयारी कर रहा है वो पचपन हजार नौ सौ चार पदों के लिए कांस्टेबल के लिए, जेल वार्डर के लिए अट्ठाईस सौ तैंतीस पदों के लिए, यूपी एएसआई स्टेनो के लिए दो ढाई सौ से पांच सौ पद के लिए, यूपीएसआई नागरिक के लिए साढ़े तीन हजार पद के लिए लगभग, COMPUTER OPERATOR के लिए आठ सौ बहत्तर नौ सौ पद हैं, बट ये बढ़ के लगभग एक हजार पद आपको देखने को मिलेंगे, एक हजार से ज्यादा पद आपको देखने को मिलेंगे। ये चीज देखिएगा। radio operator की वैकेंसी चल ही रही है चौबीस सौ तीस और इसका एग्जाम भी दिसंबर, दिसंबर के आसपास, दिसंबर के पहले वीक में प्रस्तावित है कि radio operator का एग्जाम हो जाना है। यूपीपी, अ, कुशल खिलाड़ी, ये जो इसका एग्जाम नहीं होता है, इसके भी 345 पद हैं, तो टोटल पैंसठ हजार, पैंसठ हजार नौ सौ पच्चीस पद, कितना? पैंसठ हजार नौ सौ पच्चीस पद उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड की तरफ से आने हैं आपके लिए, और आपकी इनकी तैयारी अभी से स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि आपके साथ गलती सबसे ज्यादा यही होती है कि आप लोग तब तक इंतजार करते हो जब तक सरकारी रिजल्ट पे या फिर आपके, अ, जो गवर्नमेंट वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है, उस पर वैकेंसीज का NOTIFICATION आ नहीं जाता, तब तक आप तैयारी करना स्टार्ट नहीं करते हो। और फिर देखते हो कट ऑफ इतना हाई चला गया। कट ऑफ आप हाई नहीं करते हो, आप क्योंकि तैयारी 2-3 महीने में कर रहे हो तो आपको लगता है कि भाई हम 60% 55% भी ले आए तो बहुत ज्यादा ले आए। लेकिन जो बच्चा 3 साल से 4 साल से, जब 2018-19 में वैकेंसी आई थी उसके बाद से ही जो बच्चा सेलेक्ट नहीं हुआ था वो तभी प्रण ले लिया था कि अगली वैकेंसी चाहे जब आएगी मैं इसमें क्या करूंगा, सेलेक्ट होऊंगा। वो 4 साल से तैयारी कर रहा है और असली कट ऑफ वो बढ़ा रहा है, आप कट ऑफ नहीं बढ़ाओगे। तो अगर आप लास्ट टाइम के लिए रखोगे तो आपका बीएफ सिलेक्शन होना बहुत ही मुश्किल है, ये बहुत क्लियर हो सकता है मेरी बात किसी को बुरी लग जाए कि सर कैसे सीधे शब्दों में बोल रहे हैं, बट हकीकत यही है कि कट ऑफ तो हाई जाएगा और कट ऑफ हाई पैसे के बल पर नहीं, जो बच्चे 2-3 साल से तैयारी कर रहे हैं उनके बल पे भी क्या होता है, ज्यादा जाता है। अब रही बात कि अभी से तैयारी करना है तो टीम Pariksha Plus एक बहुत बेहतरीन आपके लिए कॉन्सेप्ट लेके आया है वर्दी बैच का। आप लोगों ने इसके बारे में देखा होगा, बहुत सारे बच्चे इसमें इनरोल्ड भी हो गए हैं और उन सारे बच्चों को मैं आभार प्रकट करना चाहता हूं, सैकड़ों बच्चे जो इस पे विश्वास दिलाए। एक बहुत ही अनोखा बैच है वर्दी बैच। इसकी क्लास पहले 25 सितंबर से मैंने बोला था कि 25 सितंबर के बाद से स्टार्ट किया जाएगा, तो समय आ गया है 1 अक्टूबर को मैंने बोला था, आज 30 सितंबर है। इस क्लास में आज से मैं कुछ क्लासेस लगवाऊंगा, बट 1 अक्टूबर से आपकी प्रॉपर क्लासेस चल जाएंगी और इसका टाइम टेबल भी आपके ऐप पे हो जाएगा। मात्र 499 का बैच है। अब ये बैच की खासियत क्या है, क्यों ये बाकी बैचों से अलग है? क्योंकि वर्दी बैच कोई एक बैच नहीं है। वर्दी बैच क्या है, एक गेटवे है, एक क्या बोल सकते हो, एक गेट है तमाम वैकेंसीज या जो आ रही हैं या तमाम आप बोल सकते हो पदों पे सिलेक्शन लेने के लिए। ये एक ऐसा बैच है जिसमें आपकी तैयारी तो अभी स्टार्ट होगी, लेकिन जिस वक्त आपकी कोई NOTIFICATION आ जाएगा, सपोज करिए कि इसमें आप आज एडमिशन लेते हैं तो इसमें क्लासेस आपकी आज से चल जाएंगी। लेकिन अगर मान लीजिए UP CONSTABLE की वैकेंसी आती है और आप चाहते हो हम UP CONSTABLE की तैयारी करना चाहते हैं, तो जो उस समय लाइव बैच आएगा उसमें आपको अलग से पेमेंट करके नहीं ऐड करना होगा। आपको यहां से आपके रिक्वेस्ट पे वर्दी बैच से उठा के कहां पे कर दिया जाएगा, आपको उस उत्तर प्रदेश कांस्टेबल के लाइव बैच में आपको मर्ज कर दिया जाएगा या डाल दिया जाएगा। आप वहां से शुरू से पढ़ोगे और यहां से तो अपनी तैयारी स्टार्ट ही कर दो। सपोज करो COMPUTER OPERATOR का आ गया, तो आप COMPUTER OPERATOR के लिए अलग से बैच लेने की आवश्यकता नहीं है। आप COMPUTER OPERATOR के बैच में क्या कर दिया जाओगे, मूव कर दिया जाओगे और वहां पे इनिशियल से फिर से COMPUTER OPERATOR की अपनी तैयारी करोगे।
और उससे पहले जो आप तैयारी करोगे फिर सोचोगे कि सर हम अभी किस चीज की तैयारी करेंगे, कांस्टेबल की, की ऑपरेटर की, यूपीएसआई की, आप सभी की तैयारी करोगे। कैसे सभी की तैयारी करोगे? क्योंकि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड के आप किसी भी एग्जाम का अगर आप सिलेबस निकाल के देख लो तो मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, जीएस हो गया और आपका हिंदी हो गया, ये चार पोर्शन कंपलसरी पूछता ही पूछता है। हो सकता है एक आध एग्जाम में एक पोर्शन कोई कम हो जैसे COMPUTER OPERATOR, या एक एग्जाम में क्या होता है एक पोर्शन ज्यादा हो जैसे यूपी एएसआई एसआई में कंप्यूटर अतिरिक्त पूछ लेता है, बस इतना अंतर आता है। बाकी 95% एग्जाम में सेम सिलेबस है, सेम लगभग पैटर्न भले ही अलग हो सकता है कि आपका UP CONSTABLE में सैंतीस अड़तीस सैंतीस अड़तीस डेढ़ सौ क्वेश्चन है, यूपीएसआई नागरिक में आपके चालीस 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 के एक सौ साठ क्वेश्चन है, यूपीएसआई एएसआई जो आपका मिनिस्टीरियल और स्टेनो वाले हैं उसमें पचास पचास के दो सौ क्वेश्चन है। ऐसे ही आपके विभिन्न एग्जामों में पैटर्न तो अलग से हो सकते हैं, लेकिन जो उनका सिलेबस है, जो क्वेश्चन पूछे जाने का तरीका है, जो क्वेश्चन पूछे जाने का लेवल है, ये सारे एग्जाम में लगभग क्या है, सेम है। तो आपको जब एक ही तैयारी करनी है तो आप रीजनिंग, हिंदी, मैथ्स और जीएस जीए की क्लास आपकी अभी से चालू की जाएगी और जब आपका एक कोई टारगेट बैच आएगा या जो वैकेंसी आएगी आपको उसमें मूव कर दिया जाएगा। तो आप पुलिस भर्ती बोर्ड में किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपकी तैयारी का पैटर्न एक ही होना चाहिए। और मैं देखता हूं कि तमाम संस्थाएं हर बैच के लिए अलग अलग क्या करती है, पैसे लेती है और बाद में क्या करती है कि एक ही क्लास सारे बैचेज में चला रही होती है। बड़ी बड़ी संस्थाएं, मैं नाम नहीं लूंगा, सबका यही काम होता है। हालांकि इसमें कोई बुराई भी नहीं है कि अगर आप तीन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप क्या करो कि तीनों, भाई रीजनिंग पढ़ना है तो ऐसी रीजनिंग पढ़ो कि तीनों जगह काम आ जाए, इसमें कोई बुराई भी नहीं है। बट सबसे बड़ी बात है कि उसमें अलग-अलग फीस लेने की आवश्यकता नहीं है। उससे अच्छा है कि आप केवल एक फीस का पैसा दो और वो भी कि कॉमन फीस का, और वो भी इतना मिनिमम चार सौ निन्यानवे जो इंक्लूडिंग जीएसटी वीएसटी सब लेके एक बहुत बेहतरीन बैच है। इससे अगर आप जुड़ते हो तो आप खुद बोलोगे हाँ सर ये बहुत बढ़िया आइडिया आपने निकाला है उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड एग्जाम की तैयारी के लिए। तो अगर आप चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। तमाम तैयारियां, तमाम आपको जानकारी उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड की तरफ से जो कांस्टेबल की भर्ती है, COMPUTER OPERATOR की भर्ती है, radio operator की भर्ती है, यूपीएसआई एएसआई की भर्ती है, किसी भी वैकेंसीज की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो ये Pariksha Plus आपके लिए दिन रात मेहनत करने के लिए तैयार है, पूरी प्रतिबद्धता के साथ आपको आपके मंजिल तक पहुंचाने के लिए पूरे दिन रात मेहनत करने को तैयार है। अगर चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। अगर आपको वर्दी बैच से जुड़ना है, वर्दी बैच से जुड़ना है, इसमें लाइव क्लासेस मिलेंगी, उन्हीं की रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेंगी, उन्हीं का क्लास नोट जो बोर्ड वाला होता है वो मिलेगा, साथ में आपको अलग से बुकलेट मिलेंगे, अलग से प्रिंटेबल की प्रिंट कराओगे, स्पाइरल कराओगे, वो एकदम किताब की तरह हो जाएंगी, बाइंडिंग कराओगे, स्टडी मटेरियल जो है, टॉपिक टेस्ट आपको सेक्शनल टेस्ट हिंदी के, आपके जीएस के, जीए के या फिर रीजनिंग के या फिर मैथ्स के, आपको अलग अलग क्या होंगे टॉपिक टेस्ट कराए जाएंगे। और इसकी वैलिडिटी टिल एग्जाम होगी। कौन से एग्जाम? जिस एग्जाम में आप मूव करना चाहोगे, मतलब अगर कांस्टेबल की जो एग्जाम हो रहा है वो जाके मार्च महीने अप्रैल महीने में हो रहा है, तो आपको अगले अप्रैल तक इसकी वैलिडिटी मिलेगी। जब तक एग्जाम नहीं हो जाएगा, चार साल बाद एग्जाम होगा, तो चार साल तक आपका बैच ये आपके ऐप में रहेगा। हालांकि मैं चाहूंगा कि आपका चार महीने पांच महीने वैकेंसी पूरी हो जाए और जल्द से जल्द आप सिलेक्शन लेके आगे बढ़ो। वर्दी बैच से जुड़ना चाहते हो तो Pariksha plus app Google Play Store से डाउनलोड कर लो, है ना। आप क्या करोगे, आप Pariksha Plus ऐप, कौन सा ऐप डाउनलोड करोगे, Pariksha Plus ऐप डाउनलोड करोगे गूगल प्ले स्टोर से और वहां से इस ऐप से जुड़ सकते हो, या आप हमारी वेबसाइट पे भी जा सकते हो live dot Pariksha plus dot O R G. ये है Pariksha Plus, Pariksha Plus की स्पेलिंग आप देख लीजिएगा। गूगल प्ले स्टोर से आप इसे डाउनलोड कर सकते हो और इस बैच से जुड़ सकते हो, या आप हमारी वेबसाइट पे जाओगे live dot Pariksha plus dot O R G, यहाँ पे आप देखोगे ये live dot Pariksha plus dot O R G आप देखोगे तो यहाँ पे आपको कोर्सेज में जैसे ही कोर्सेज पे क्लिक करोगे वर्दी बैच आपको आएगा। इसमें आपको यूपी पुलिस के सभी परीक्षाओं हेतु live classes plus recorded classes, sectional test plus PDF, doubt session plus strategy session, booklet notes, pen table plus class notes, सब कुछ दिया जा रहा है मात्र चार सौ निन्यानवे में। बहुत ही बेहतरीन बैच है आपका, तो इसमें लेट मत करिए। अब जब उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड तैयार हो गया है, जब उत्तर प्रदेश सरकार तैयार हो गई है, जब हम लोग तैयार हो गए, तो आप क्यों पीछे हट रहे हो तैयारी करने के लिए? आप भी अब से अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। आज ही से इस बैच में बारह बजे से भी क्लास लग जाएगी। फिर मिलते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।